नमस्कार, जय हिंद, सभी साथियों को प्रणाम। कैसे हो भी सारे? एक बार पुनः सभी साथियों का स्वागत, अभिनंदन दोस्तों। जैसा कि आप सभी साथियों को पता होगा कि एग्जाम कोई सा भी रहा हो, यहाँ से एक प्रश्न जरूर बन जाता है। जैसे हम बात कर रहे हैं जिलों के उपनाम को लेकर, क्योंकि ये जो पाँच सात मिनट के अंदर हमें जो अगर पूरी जानकारी मिल जाए उससे बेहतर अपने को क्या चाहिए। और सारे के सारे एक मानचित्रावली आधार पर हम पढ़ रहे हैं, तो आपको पूरी की पूरी जानकारी जो टू द पॉइंट हम पढ़ने वाले हैं। तो एक बार के लिए सभी साथीगण सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। इस परिवार पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जिलों के उपनाम को लेकर जरूर एक प्रश्न कहीं ना कहीं एग्जाम के अंदर हर बार छप जाता है। या तो प्रश्न देता है वो आगे वाला कैसे कि सुमेलित करो, और एक साइड के अंदर जैसे नाम दे दिया पूर्व का पेरिस बागानों की भूमि, और एक साइड में नाम दे दिया रेगिस्तान का केंद्र और पत्थरों व पहाड़ों की नगरी, और उसके सामने चारों जिलों के नाम रख दिए जाते हैं कि इनको सुमेलित करो। जरूर प्रश्न छपता है, उसी प्रश्न को लेकर हम ऐसे सारे प्रश्न और ऐसे जो प्रश्न बाहर ना जाए एक शॉर्ट वीडियो के माध्यम से हम जानने की कोशिश करेंगे। आइए शुरुआत करते हैं। जैसे बात करें जोधपुर शहर की, जोधपुर बड़ा ही प्रसिद्ध शहर है, और ये जोधपुर नहीं है प्रधान, ये तो बीकानेर था प्रधान, है ना। तो लेकिन जोधपुर की बात करें अपने, तो जोधपुर के बहुत सारे नाम हैं। जैसे शुरुआत के अंदर एक बार जब पहली बार ये प्रश्न पूछा गया था तो विद्यार्थियों ने इस प्रश्न का उत्तर उदयपुर किया था, जो कि क्या था, गलत हो गया था। क्योंकि नीला शहर जैसे ही नाम आएगा तो हम सोचते हैं कि शायद उदयपुर होगा, क्योंकि झीलों की नगरी है वो आपका उदयपुर है। इसलिए प्रश्न पूछा जाता है कि राजस्थान की ब्लू सिटी या फिर नीला शहर किसे कहा जाता है, तो आपका जोधपुर होगा। मरुस्थल का प्रवेश द्वार आपका जोधपुर होगा। सूर्य नगरी सन सिटी के नाम से जोधपुर को जाना जाता है। उसके अलावा सुनहरा शहर आपके जोधपुर को कहा जाता है। रेगिस्तान का केंद्र भी जोधपुर को कहा जाता है। भारत की बेर राजधानी भी आपके जोधपुर को कहा जाता है। हैंडीक्राफ्ट नगरी पूछा गया प्रश्न है, हैंडीक्राफ्ट सिटी के नाम से किसे जाना जाता है, जोधपुर को जाना जाता है। मरुस्थल का सिंह द्वार, देखो राजस्थान का सिंह द्वार अलग है, लेकिन मरुस्थल का सिंह द्वार है वो अलग है। राजस्थान की सांस्कृतिक राजधानी बड़ा इंपॉर्टेंट है। जैसे बहुत बार पूछते भी हैं राजस्थान की राजधानी तो जयपुर, बच्चों से जब पूछते हैं ऑफलाइन वालों से कि बताओ सांस्कृतिक राजधानी कौन सी है, तो कहते हैं नहीं सर ये तो पहली बार पढ़ रहे हैं। नहीं, राजस्थान की सांस्कृतिक राजधानी की अगर आपने बात करें तो आपकी कौन सी हो जाएगी, जोधपुर रहने वाली है। फिर उसके बाद में दोस्तों राजस्थान की विधि नगरी के नाम से भी आपका जोधपुर प्रसिद्ध रहा है। डूंगरपुर है, डूंगरपुर के अंदर एक विखंडित पहाड़ी क्षेत्र भी पाया जाता है, है ना। आ, उसको पत्थरों व पहाड़ों की नगरी के नाम से डूंगरपुर को फेमस माना जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि राजस्थान का वह शहर जो पत्थरों व पहाड़ों की नगरी के नाम से जाना जाता है, तब आपका उत्तर हो जाएगा डूंगरपुर। जयपुर को लेकर भी बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। ईस्ट ऑफ यानी कि पेरिस, पूर्व का पेरिस, तो पेरिस ऑफ ईस्ट, राजस्थान का वह शहर जो पूर्व का पेरिस कहलाता है, तो वो आपका जयपुर हो जाएगा। पिंक सिटी गुलाबी नगरी, ये आप सभी को पता है, लेकिन एक बार प्रश्न पूछा गया कि जयपुर को किस रंग में रंगा गया है, तो गेरुआ रंग में रंगा गया। बताओ कौन से रंग में रंगा गया है, गेरुआ रंग में। तो ये भी ध्यान रखना, पिंक सिटी या गुलाबी नगरी के नाम से आपके किसको कहा जाता है, जयपुर को कहा जाता है। सिटी ऑफ आइसलैंड कहा जाता है, हेरिटेज सिटी कहा जाता है। रंगश्री के द्वीप या वैभव का द्वीप भी आपके जयपुर को कहा जाता है। रतन नगरी आप सभी को पता है, पन्ना नगरी के नाम से भी आपके जयपुर को जाना जाता है। राजस्थान की राजधानी भी जयपुर है। सिंधु सभ्यता पर बसा हुआ शहर भी आपका कौन सा है? जयपुर है। हनुमानगढ़ या फिर गंगानगर की बात करते हैं। गंगानगर को राजस्थान का अन्न का कटोरा कहा जाता है। जी, राजस्थान का अनानागार या अन्न का कटोरा किसे कहा जाता है? गंगानगर को। बागानों की भूमि किसे कहा जाता है? गंगानगर को कहा जाता है। फलों की टोकरी किसे कहा जाता है? तो गंगानगर को कहा जाता है। तो ये सारी आपको ध्यान रखने। इसका एक फायदा ये होता है दोस्तों कि अगर हम पहले लिख लेते हैं ना तो अपने रिवीजन करना पड़ता है, और अगर मैं इसी को लिख कर करवाता तो एक घंटे की क्लास होती, और ये क्लास आपकी दस मिनट में हो जाती है ना। कितना फायदा होता है इसका। आ, फिर बात करते हैं तांबा। आ, तांबा जिला जैसे अभी तो देखो बहुत बार पुराने जिलों के अनुसार ही पूछा जा रहा है, तो नीम का थाना या फिर झुंझुनू है वो आपका तांबा नगरी के नाम से या तांबा जिला के नाम से जाना जाता है। सीकर को राजस्थान की हाईटेक सिटी कहा जाता है। दोस्तों थोड़ा ध्यान रखना कि राजस्थान की हाईटेक सिटी किसे कहा जाता है, तो सीकर को कहा जाता है। अलवर को लेकर बहुत बार प्रश्न आए हुए हैं क्योंकि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में शामिल है, यानी एनसीआर में शामिल है अलवर आपका एनसीआर, क्योंकि पहले दो जिले शामिल थे अलवर और भरतपुर जो एनसीआर में शामिल थे। अब कितने हो जाएंगे? अब मेरे हिसाब से हो जाएंगे कोटपुतली, बहरोड, खैरथल, तिजारा, अलवर, डीग और भरतपुर, इतने जिले आएंगे फिर भाई, क्योंकि कोटपुतली, बहरोड अलवर से और जयपुर से अलग हुआ है, अलवर दूसरा हो गया, डीग भरतपुर से अलग हुआ है, खैरथल तिजारा अलवर से अलग हुआ है, तो इस प्रकार से पांच जिले बन जाते हैं, है ना। फिर बाकी अलवर को ध्यान रखना है। राजस्थान का सिंह द्वार इंपॉर्टेंट है, अलवर को कहा जाता है। राजस्थान का स्कॉटलैंड है ना, दारू दाखारी, यानी कि सबसे ज्यादा शराब बनने के कारण, क्योंकि स्कॉटलैंड शराब के लिए जाना जाता है और शराब के कारखाने यहाँ पर ज्यादा होने के कारण अलवर को राजस्थान का क्या कहते हैं, स्कॉटलैंड भी कहते हैं। राजस्थान का पूर्वी कश्मीर इसे कहा जाता है, लेकिन कश्मीर किसे कहा जाता है वो उदयपुर है, लेकिन पूर्वी कश्मीर पूछा जाए तो आपका अलवर हो जाएगा। झालावाड़ की बात करें, आ, झाला दे बुलावे माना है ना, जाती है बुलाती है मगर जाने का नहीं। तो झालावाड़ की बात करें तो राजस्थान का नागपुर आपके झालावाड़ को कहा जाता है, क्योंकि संतरे ज्यादा होते हैं, है ना, जिसकी वजह से। राजस्थान का चेरापूंजी क्योंकि बरसात ज्यादा होती है, विरासत का शहर आपका झालावाड़ कहलाएगा। तो ये तीनों नाम ध्यान रखने झालावाड़ के। राजस्थान की थार नगरी के नाम से फेमस अपना बाड़मेर है ही, थार महोत्सव कहाँ का? बाड़मेर का। बात करते हैं जैसलमेर की। जैसलमेर राजस्थान की पिछड़ी रियासत, राजस्थान की आलसी रियासत, जैसलमेर रियासत वह रियासत जिसने जवाहर दिवस मनाया, सब बातें हमने पढ़ी है। लेकिन अब बात करते हैं राजस्थान का अंडमान किसे कहा जाता है? जैसलमेर को। राजस्थान की स्वर्ण नगरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, क्योंकि स्वर्ण नगरी जैसलमेर है और सुवर्ण नगरी है वो आपकी जालोर है। ध्यान रखना दोनों में अंतर है कि स्वर्ण नगरी पूछी जाए तो जैसलमेर और सुवर्ण नगरी पूछी जाए तो आपकी कौन सी हो जाएगी? जालोर हो जाएगी। हवेलियों का शहर आपका जैसलमेर कहलाता है, लेकिन हजार हवेलियों का शहर किसे कहा जाता है? तो बीकानेर को कहा जाता है। ये हजार हवेलियों का शहर है, ध्यान रख लेना, ठीक है।
पीले पत्थरों का शहर किसे कहा जाता है? तो आपका किसे कहा जाता है? जैसलमेर को कहा जाता है। रेगिस्तान का गुलाब किसे कहा जाता है? तो भी आपका जैसलमेर को कहा जाता है। झरोखों की नगरी, पंखों की नगरी, म्यूजियम सिटी, मांडधरा किसे कहा जाता है? जैसलमेर को। लेकिन मैं रुक गया गलियों के शहर को लेकर। गलियों का शहर जैसलमेर को कहते हैं। क्यों? क्योंकि जो सोनारगढ़ किला है वो गलियों के लिए जाना जाता है। राजस्थान का दूसरा लिविंग फोर्ट है सबसे बड़ा, तो इसलिए जो सोनारगढ़ किला है वो आपका जैसलमेर वाला वो गलियों के लिए फेमस है, गलियारों के लिए फेमस है, इसलिए इसको गलियों का शहर भी किसे कहा जाता है? आपके जैसलमेर को कहा जाता है, ध्यान रख लेना, ठीक है। तो ये आपके किससे संबंधित फैक्ट हो गए? ये इसी से संबंधित फैक्ट हो गए। फिर आगे हम चर्चा करते हैं दोस्तों, नेक्स्ट आगे चर्चा करते हैं। उससे पहले आप सभी को बता देता हूं, हमारा जो Sikhwal Online Hub ऐप है वो आप सभी के लिए सभी कोर्सेज पर भारी छूट है। और उसके अलावा कोई भी प्रकार की टेस्ट सीरीज है, सीईटी, शिक्षक, grade third, second grade, first grade, जो भी आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हो सिखवाल ऑनलाइन ऐप से आप ज्वाइन कर सकते हो। और हाँ, सभी प्रकार के कोर्सेज, ऐसा नहीं है कि कोई प्रकार का एक कोर्स चल रहा है, सीईटी का चल रहा है, नहीं, फर्स्ट ग्रेड चल रहे हैं, second grade, third grade, REET, सारे कोर्सेज हमारे पास अवेलेबल है। Librarian, LDC, high court, stenographer, जो भी पढ़ना चाहे विद्यार्थी बढ़िया तरीके से पढ़ सकता है, ठीक है। तो डाउनलोड कर सकता है ऐप को। फिर आगे हम बात करें तो पहले भरतपुर के अंदर एक स्थान आता था डीग, जिसको हम कहते थे जल महलों की नगरी, फुहारों की नगरी, लेकिन अब डीग जिला बन गया। तो राजस्थान का पूछा जाए कि जल महलों की नगरी किस जिले को कहा जाता है, तो डीग जिले को कहा जाता है। राजस्थान का प्रवेश द्वार आपका भरतपुर कहलाएगा, ध्यान रखना। फिर बात करें अजमेर, अजमेर है वो राजस्थान के बीच में है, इसलिए राजस्थान का हृदय कहा जाता है। तो राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा, क्योंकि सारे राष्ट्रीय राजमार्ग अजमेर के अंदर काटते हैं, इसलिए इसको क्या कहा जाता है? राज्य का नाका भी इसे कहा जाता है। राजपुताने की कुंजी भी किसे कहा जाता है? अजमेर को कहा जाता है। भारत का मक्का भी इसे कहा जाता है, ख्वाजा साहब की दरगाह होने के कारण। अरावली का अरमान भी इसे कहा जाता है। अंडों की टोकरी अजमेर को कहा जाता है। और ख्वाजा साहब की दरगाह के कारण ढाई दिन का झोंपड़ा, बहुत सारे ऐसे स्मारक बने हुए हैं जो हिंदू मुस्लिम संस्कृति को बढ़ावा देते हैं, इसलिए सांप्रदायिक सौहार्द का शहर भी किसे कहा जाता है? अजमेर को कहा जाता है। फिर बात करते हैं अपने सिरोही की, तो राज्य की जो देवनगरी कहलाती है वो आपकी सिरोही है। देव यानी नौ सौ निन्यानवे मंदिरों की नगरी किसे कहा जाता है? सिरोही को कहा जाता है। राजस्थान का पंजाब किसे कहा जाता है दोस्तों? तो सांचौर को कहा जाता है, है ना। फिर उसके बाद में ग्रेनाइट सिटी आपके किसको कहेंगे? जालोर को कहेंगे। और स्वर्ण नगरी भी किसको कहेंगे? जालोर को। लेकिन स्वर्ण नगरी पूछी जाए दोस्तों तो ध्यान रखना जैसलमेर हो जाएगी, ठीक है, आपका उत्तर गलत नहीं होना चाहिए। फिर बात करें बीकानेर, तो बीकानेर के अंदर ऊन का घर और राती घाटी के नाम से बीकानेर को जाना जाता है। और बीकानेर तो फिलहाल दो सालों से चर्चा में है, ये बीकानेर है प्रधान, ये प्रधान जोधपुर है, जानते ही हो, है ना, तो ध्यान रख लेना। तो बीकानेर को ऊन का घर कहा जाता है, राती घाटी का किला कहा जाता है, है ना। बीकानेर को राती घाटी के नाम से जाना जाता है और ऊन का घर कहा जाता है।
राजस्थान की थार नगरी आप सभी को पता ही चल गया, बाड़मेर को कहा जाता है। नेक्स्ट आगे चर्चा करते हैं। बूंदी को लेकर कई बार एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं दोस्तों। बूंदी को लेकर, बूंदी को कहा जाता है बावड़ियों का शहर कहा जाता है, वृंदावती कहा जाता है, वैभव नगरी कहा जाता है, छोटी काशी कहा जाता है और द्वितीय काशी कहा जाता है। कई बार प्रश्न आता है बावड़ियों का शहर नाम नहीं दिया जाता बल्कि नाम दे दिया जाता है सिटी ऑफ स्टेप वेल्स। क्या नाम दिया जाता है? सिटी ऑफ स्टेप वेल्स के नाम से किसे जाना जाता है दोस्तों? तो सिटी ऑफ स्टेप वेल्स के नाम से इसे ही जाना जाता है। फिर बात करें कोटा की, तो कोटा को राजस्थान का कानपुर कहा जाता है, शिक्षा का तीर्थ स्थल कहा जाता है, राजस्थान का नालंदा कहा जाता है। ये तीनों प्रश्न आए या ना आए, औद्योगिक नगरी के नाम से किसे जाना जाता है? कोटा को जाना जाता है, पूछा गया प्रश्न है। उद्यानों का नगर आए या ना आए, लेकिन इंद्रप्रस्थ औद्योगिक क्षेत्र कहाँ स्थित है? तो कोटा में स्थित है, आया हुआ प्रश्न है, इसलिए इंद्रप्रस्थ नगर भी कहा जाता है। राजस्थान का सोयाबीन जिला या सोया जिला भी किसे कहा जाता है? आपके कोटा को कहा जाता है। उदयपुर की बात करें तो उदयपुर की आकृति पहले जब सलूम्बर जिला नहीं था तब तक इसकी आकृति ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की तरह थी। अब फिर भी इसको मेवाड़, मेदपाट, प्रागवाट के नाम से जाना जाता है। फाउंटेन माउंटेन का शहर आपका उदयपुर ही है। झीलों की नगरी, झीलें ज्यादा है इसलिए उदयपुर को कहा जाता है। लेक सिटी ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है, वो किसे जाना जाता है? वो भी आपके इसी को जाना जाता है। राजस्थान का कश्मीर, लेकिन पूर्वी कश्मीर अलमीर अलवर को कहा जाएगा, लेकिन राजस्थान का कश्मीर पूछा जाए तो उदयपुर को कहा जाएगा। पूर्व का वेनिस पूछा जाए, पूर्व का पेरिस जयपुर है, वेनिस उदयपुर है। एशिया का Vienna, lake city of India, सैलानियों का स्वर्ग, ऑस्ट्रेलिया जैसी आकृति आपके किस जिले की है? उदयपुर की है। ठीक है, तो ध्यान रख लेना सभी के सभी, ये बात भी सारी बातें याद रखनी पड़ेगी। नेक्स्ट, भीलवाड़ा राजस्थान का मैनचेस्टर कहा जाता है, वस्त्र नगरी के नाम से जाना जाता है, अबरक नगरी के नाम से भी भीलवाड़ा को जाना जाता है कि राजस्थान की अबरक नगरी किसे कहा जाता है तो भीलवाड़ा को कहा जाता है। मैनचेस्टर किसे कहते हैं आपको बताना है। राजस्थान का नवीनतम मैनचेस्टर या आधुनिक मैनचेस्टर किसे कहा जाता है, ये कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप सभी साथी कमेंट करेंगे जो जो भी पूरा वीडियो देखते हैं, क्योंकि थोड़ा देखने वाले तो जो कहते हैं ना कि थोड़ा देखेंगे वो तो अपने आप पीछे रह जाएंगे। पूरी जानकारी अगर 10 मिनट में इतनी जानकारी मिल रही है तो पूरी देखनी चाहिए। वस्त्र नगरी, textile city, zoo of mineral के नाम से भीलवाड़ा को जाना जाता है। गढ़ तो चित्तौड़गढ़, बाकी सब गढ़ैया, जिसकी वजह से राजस्थान का गौरव कहलाता है चित्तौड़गढ़। बांसवाड़ा को लेकर बहुत बार आया हुआ प्रश्न है कि सौ द्वीपों का शहर किसे कहा जाता है? बांसवाड़ा को। आदिवासियों का शहर किसे कहा जाता है? बांसवाड़ा को। मानसून का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? बांसवाड़ा को। राजस्थान की लोडी काशी किसे कहा जाता है? बांसवाड़ा को। ध्यान रख लेना, ये आए हुए प्रश्न है। प्रतापगढ़ की बात करें तो राजस्थान की राधा नगरी है ना, बरसाने वाली राधा है ना, कांठल के नाम से भी आपके प्रतापगढ़ को जाना जाता है।
बारा को वराह नगरी के नाम से जाना जाता है, टोंक को नवाबों का शहर कहा जाता है और धौलपुर को रेड डायमंड सिटी के नाम से जाना जाता है। हालांकि देखो क्षेत्रों के नाम बाकी रह गए भाई, क्षेत्रों के उपनाम वो अलग हैं, उसकी तो पीपीटी और राजस्थान का ऐतिहासिक स्वरूप कैसा रहा है उसकी तो पीपीटी भी अलग बनानी पड़ेगी, है ना, वो वीडियो अलग बनेगा और व्यक्तियों के उपनाम ये वीडियो अलग बनेगा, तो सारी चीज अलग बनेगी। आप थोड़ा धैर्य रखिएगा, समय रहते हुए सेशन को लाइक और शेयर जरूर करते रहिएगा, है ना। बिल्कुल, तो आप सभी साथियों से निवेदन है कि आप सभी साथीगण क्लास को लाइक करें, शेयर करें। फिर आगे चर्चा करते हैं दोस्तों। आगे तो मैप आ गया खाली, और बाकी मैं आप सभी को बता ही देता हूँ सभी कोर्सेज और टेस्ट सीरीज के ऊपर भारी छूट आप सभी साथीगण, और पहले पहले टेस्ट है वो इसमें क्या है, फ्री भी है, सीईटी हो गई, पशु परिचर हो गई, ये टेस्ट फ्री है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप हमसे बने रहे, जुड़े रहे। नेक्स्ट वीडियो जल्द आएगा, तब तक के लिए धन्यवाद। खमा गणी, राम राम सा।